मित्रों, आज भी हम लोग वही क्लास पढ़ेंगे। अभी हम लोग ख़त्म नहीं कर पाए हैं भारत के प्रमुख हथियार या भारतीय सेना द्वारा प्रयोग किए जाने वाले प्रमुख अस्त्र शस्त्र, ठीक है, या उपकरण, ठीक है। आज हम लोग पढ़ेंगे हवाई जहाज, हेलीकॉप्टर, मानव रहित विमान, जहाज या ड्रोन, ठीक है। पहला नंबर है एच एल प्रचंड, ये भारत द्वारा निर्मित हमलावर हेलीकॉप्टर है। दूसरा नंबर है बोइंग ए एच चौंसठ अपाचे, ये अमेरिका द्वारा निर्मित हमलावर हेलीकॉप्टर है। अगला नंबर है एच एल रुद्र, ये भारत द्वारा निर्मित हमलावर हेलीकॉप्टर है। एच एल ध्रुव, ये भी भारत द्वारा निर्मित बहुउद्देशीय राइफल है, अलग अलग भूमिकाओं को निभाने में ये सक्षम है। H A L light utility helicopter, ये भारत द्वारा निर्मित बहुउद्देशीय हेलीकॉप्टर है जो अलग अलग भूमिकाओं को निभाने में सक्षम है। एच ए एल चीता, चीतल एवं लांजर लांसर, ये भारत एवं फ्रांस द्वारा निर्मित बहुउद्देशीय हेलीकॉप्टर जवाबी कार्यवाही में सक्षम लांसर, ठीक है, अलग अलग भूमिकाओं को निभाने में यह सब सक्षम है। एच ए एल चेतक, ये भारत द्वारा, भारत एवं फ्रांस द्वारा निर्मित बहुउद्देशीय हेलीकॉप्टर है, अलग अलग भूमिकाओं को निभाने में सक्षम है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इनमें जो भी चित्र हमें मिले हैं हमने शामिल कर लिया है सबको। अगला है मानव रहित हवाई जहाज। पहला नंबर है तापस B H two zero one, ये भारत द्वारा निर्मित मानव रहित हवाई जहाज है। अगला है ए आई आई ए आई बगुला टीपी, ये इजराइल द्वारा निर्मित मानव रहित वाहन है। आई ए आई बगुला इजराइल द्वारा निर्मित ये भी मानव रहित वाहन है। आई ए आई खोजकर्ता, ये इजराइल द्वारा निर्मित मानव रहित वाहन है। आइडिया फोर्ज स्विच भारत द्वारा निर्मित मानव रहित वाहन, हवाई वाहन, कठिन स्थानों पर आवश्यक सामानों की आपूर्ति हेतु तो इनका प्रयोग किया जाता है। अगला है रेफ्रे एम्फ्रिब एम आर ट्वेंटी, ये भी भारत द्वारा निर्मित झुंड ड्रोन है, झुंड रोबोटिक्स प्रणाली है जो कठिन स्थानों पर आवश्यक सामानों की आपूर्ति हेतु तो इसका प्रयोग किया जाता है। अगला है स्काई स्ट्राइकर, ये भारत एवं इजराइल द्वारा निर्मित आत्मघाती ड्रोन है। अगला है जुगनू, इजराइल द्वारा निर्मित आत्मघाती ड्रोन है। वारमेट पोलैंड द्वारा निर्मित आत्मघाती ड्रोन। झुंड ड्रोन भारत द्वारा निर्मित झुंड ड्रोन, झुंड रोबोटिक्स प्रणाली कठिन स्थानों पर आवश्यक सामानों की आपूर्ति होती है। मित्रों हमको लगता है इसको डबल बार हमने शामिल कर लिया है क्या, ठीक है। चलिए, डीआरडीओ रुस्तम भारत द्वारा संभावित मानव रहित हवाई वाहन है ये। मित्रों देख सकते हैं जो चित्र हमको मिले हैं उसको हमने शामिल कर दिया है। अगला जलयान जीएफएल फास्ट पेट्रोल बोट, ये भारत द्वारा निर्मित गश्ती नौका है। गोवा शिपयार्ड एवं पैगोत्सो झील में गश्त के लिए प्रयोग हो रहा है। ये नौकाएं एंटी रैमिंग सुविधाओं, ऑप्टिकल सेंसर, हथियार प्रणालियों तथा अन्य विशेष निगरानी उपकरणों से लैस हैं। फ्लैट तल वाली ट्रूप बोट भारत द्वारा निर्मित शीशे के रेशे से बनी गश्ती नौका जो 20 से 22 सैनिकों को ले जाने में सक्षम है। इसकी गति लगभग 20 समुद्री मील प्रति घंटा है। टेम्पेस्ट 35 फास्ट पेट्रोल क्राफ्ट अमेरिका द्वारा निर्मित गश्ती नौका है। पैगोत्सो झील में प्रयोग। ये हाई स्पीड इंटरसेप्टर नौकाएं जीपीए, सोनार, इकोफाउंडर और इंफ्रारेड नाइट विजन कैमरों से लैस हैं। गति इसकी 40 नॉटिकल मील पर घंटा है। आगे रडार, रडार देख सकते हैं आप, E L M twenty nine twenty B दो हज़ार नब्बे इजराइल द्वारा निर्मित सामरिक चेतावनी दोहरे ब्रांड रडार है ये। ई एल एम टू हज़ार दो हज़ार अस्सी ग्रीन पाइन, ये भी इजराइल द्वारा निर्मित है, जो कि लंबी दूरी की एंटी बैलिस्टिक मिसाइल रडार है। फोर्ड फिफ, ठीक है, लंबी दूरी ट्रैकिंग रडार, ये भारत द्वारा निर्मित लंबी दूरी की एंटी बैलिस्टिक मिसाइल रडार है। डीआरडीओ वायु रक्षा सामरिक नियंत्रण हथियार, ये भारत द्वारा निर्मित वायु रक्षा रडार है। स्वाति वेपन लोकेटिंग रडार, ये भारत द्वारा निर्मित तोपखाने का पता लगाने वाला रडार है। A N T P Q thirty seven fire finder, ये अमेरिका द्वारा निर्मित तोपखाने का पता लगाने वाला रडार है। अश्वनी भारत द्वारा निर्मित सक्रिय चरणबद्ध सारणी, ये भी रडार है। फ्लाई केचर भारत एवं नीदरलैंड द्वारा निर्मित अग्नि नियंत्रण रडार है। भरणी भारत द्वारा निर्मित निम्न स्तर का हल्का टू डी रडार है। राजेंद्र भारत द्वारा निर्मित निष्क्रिय इलेक्ट्रॉनिक रूप से स्कैन सारणी वाला रडार है। इंद्र वन एंड टू ये भारत द्वारा निर्मित निष्क्रिय इलेक्ट्रॉनिक रूप से स्कैन सारणी रडार है। रोहिणी ये भारत द्वारा निर्मित थ्री डी रडार है। बी ई एल युद्ध क्षेत्र निगरानी रडार भारत द्वारा निर्मित कम दूरी की युद्ध क्षेत्र निगरानी रडार है। ठीक है, चित्र हमें जो मिला है मित्रों हमने शामिल कर दिया है, ये रडार हैं। ठीक है, आगे हम लोग पढ़ेंगे भारतीय सेना द्वारा अधिकांश प्रयोग किए जाने वाले हथियार। ठीक है, पहला नंबर है इंसास राइफल। ठीक है, ये उन्नीस सौ अट्ठानवे से वर्तमान समय तक प्रयोग किया जाने वाले हथियार है, जो एल एम जी राइफल एवं एल एम जी का ही एक मिला जुला रूप है। ठीक है, दूसरा है आगे इसे भारत द्वारा बनाया गया है। कारगिल युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे में उपयोग भी किया गया। इसका वजन चार दशमलव पंद्रह किलोग्राम है। इसके बैरल की लंबाई अट्ठारह दशमलव तीन इंच तथा कुल कुल राइफल की लंबाई सैंतीस दशमलव आठ इंच है। फायर क्षमता इसकी है छः सौ से छः सौ पचास राउंड पर मिनट इसे फायर किया जा सकता है। इसकी नालमुख का वेग नौ सौ मीटर प्रति सेकंड। ठीक है, मारक दूरी चार सौ मीटर, अधिकतम सात सौ मीटर। दूरबीन युक्त है। रात्रि दृष्टि के लिए माउंट विंडो का भी प्रयोग किया जाता है, माउंट विंडो। अगला है सात दशमलव बासठ एम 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 राइफल। ये भारतीय सेना द्वारा प्रयोग किया जाने वाला प्रमुख हथियार है, जो अर्ध स्वचालित राइफल है। एक मिनट में 140 राउंड फायर करने में सक्षम है। इसकी मैगजीन में 18 से 20 गोलियां भरी जाती हैं। मुठभेड़ के लिए इसमें संगीन भी लगी होती है। इस राइफल में प्रोजेक्टर का प्रयोग करके टैंक नाशक गोले भी दागे जा सकते हैं। डिस्चार्जर कप का प्रयोग करके ग्रेनेड भी फायर किए जा सकते हैं। इस राइफल में खड़े होकर घुटनों घुटने टेक कर बैठ कर एवं लेट कर भी फायर किया जा सकता है। हर प्रकार के मौसम में प्रयोग किया जा सकता है। फायर के समय ना तो अधिक चमक, ना ही अधिक धुआं दिखाई देता है और ना ही इसकी नाल गर्म होती है। यह अत्यंत मजबूत, कम खर्चीला एवं मितव्ययी हथियार होता है। जल्दी इसमें कोई खराबी नहीं आती। आने वाली खराबी को तुरंत ठीक किया जा सकता है।
इसे प्रतिरक्षात्मक एवं आक्रामक दोनों स्थितियों में प्रयोग किया जाता है, जा सकता है। नाल का व्यास सात दशमलव बासठ एम एम, नाल की कटान घुमावदार चूड़ी की छह कटान होती है। इसकी फायर क्षमता अधिकतम 140 कारतूस या सात मैगजीन पर मिनट, सामान्य बीस कारतूस का प्रति मिनट। नाल मुख का वेग इसका जो होता है पच्चीस सौ फीट पर सेकंड। राइफल की लंबाई कुल 45 इंच, मार की दूरी अधिकतम 2000 गज, प्रभावी जो मारक क्षमता होती है वो तीन सौ गज। मैगजीन क्षमता अधिकतम इक्कीस कारतूस, लेकिन प्रयोग के लिए बीस से अधिक नहीं भरे जाते। मैगजीन एवं संगीन रहित भार, भरी मैगजीन एवं संगीत सहित ग्यारह पाउंड चौदह औफ इसका भार होता है। अगला है सात दशमलव बासठ M M L M G light machine gun. ये भी पैदल सेना का प्रमुख हथियारों में से एक होता है। सेक्शन स्तर पर इसका प्रयोग किया जाता है। इसे पैदल सेक्शन का तोपखाना भी कहा जाता है। ट्राइपॉड का प्रयोग करके शत्रु पर अप्रत्यक्ष फायर डाला जा सकता है। इससे फायर करते समय अधिक चमक उत्पन्न होती है, नाल भी तुरंत गर्म होती है। यह हथियार कीचड़ एवं धूल से प्रभावित होता है। यह अर्ध एवं पूर्ण स्वचालित हथियार होता है। इसकी नाल का व्यास सात दशमलव बासठ एम एम, नाल की कटान चूड़ीदार कटान युक्त होती है। फायर क्षमता सामान्य क्षमता तीस गोली पर मिनट, अधिकतम नब्बे गोली या तीन मैगजीन प्रति मिनट। नाल मुख का वेग सत्ताईस सौ फीट पर सेकेंड। एलएमजी की लंबाई कुल लंबाई चौवालीस दशमलव पाँच इंच, मार की दूरी द्विपाद पर द्वारा पाँच सौ गज, त्रिपाद द्वारा एक हजार गज, अधिकतम मारक दूरी दो हजार गज। मैगजीन क्षमता तीस गोली, भार एलएमजी का भार उन्नीस दशमलव पाँच पाउंड, त्रिपाद का भार तीस पाउंड, भरी मैगजीन का भार दो पाउंड सात औफ होता है। गोली का भार एक दशमलव चौवालीस ग्रेन। ठीक है, अगला है दो इंच यानी पचास एम एम मोर्टार। ये पैदल सेना या राइफल प्लाटून का सबसे अधिक प्रहारक हथियार होता है। प्रत्येक प्लाटून में एक दो इंच का मोर्टार होता है। यह ऊंचे प्रक्षेप वाला हथियार है जिसे छोटी फियाड़ से भी आसानी से प्रयोग किया जा सकता है। इससे उग्र विस्फोटक तथा धुएं के गोले फायर किए जा सकते हैं। इसे पैदल प्लाटून कमांडर का तोपखाना भी कहा जाता है। इसको नालमुख की ओर से लोड किया जाता है। इसका उपयोग अपनी सेना को आगे बढ़ाने तथा शत्रु को आगे बढ़ने से रोकने के लिए किया जाता है। कवरिंग फायर हेतु भी इसका प्रयोग किया जाता है। इस हथियार का उपयोग करने के लिए दो सैनिकों की आवश्यकता होती है, जिसके बिना गर्म हुए चार गोले प्रति मिनट फायर डाले जा सकते हैं। यह आक्रामक एवं प्रतिरक्षात्मक दोनों प्रकार का हथियार होता है। इसके नाल का व्यास दो इंच या पचास दशमलव आठ एम एम होता है। इसकी नाल में किसी भी प्रकार का कटान नहीं होता। इसके द्वारा अधिकतम बारह गोले प्रति मिनट फायर किए जा सकते हैं। इसमें एक एक गोला डालकर फायर किया जाता है। इससे फायर के समय तेजी से धुआं एवं चमक उठती है। इसको जमीन पर रखकर किसी यार्ड से फायर किया जाता है। इसकी मार की दूरी दो सौ गज से दो पाँच सौ पच्चीस गज तक होती है। अपनी सेना की सुरक्षा हेतु तो कम से कम दो सौ गज तक फायर डाला जा सकता है।
इसका प्रभावी क्षेत्र गिरने के स्थान से चारों तरफ आठ गज तक का होता है और खतरे का क्षेत्र तीस गज तक, घायल करने का अधिकतम क्षेत्र एक सौ दस गज तक का होता है। इसके कंटेनर की क्षमता छः गोले रखने की होती है और विस्फोटक गोले का भार दो पाउंड आठ औंस होता है। धुएं के गोले रंगीन एवं संकेत करने वाले गोले का भार दो पाउंड होता है। मोर्टार के कंटेनर का भार तीन पाउंड होता है। मोर्टार की लंबाई पचास दशमलव आठ सेंटीमीटर होती है और मोर्टार में निशाने को अचूक बनाने के लिए फाइट लगी होती है। अगला है तीन इंच मोर्टार। पैदल बटालियन स्तर का प्रमुख हथियार होता है। इसे बटालियन कमांड का तोपखाना भी कहा जाता है। इसका प्रयोग बटालियन कमांडर के आदेश पर किया जाता है। यह भी ऊंचे प्रक्षेप का हथियार होता है। इस हथियार में अगले भाग पर द्विपाद लगा होता है, यानी दो पैर लगे होते हैं। एक पैदल बटालियन में तीन इंच के कुल छह मोर्टार होते हैं। इसे बटालियन का सबसे संहारक हथियार माना जाता है। इसे चलाने के लिए कुल चार सैनिकों की आवश्यकता होती है, जिसमें एक नॉन कमीशंड ऑफिसर तथा कुल तीन सैनिक होते हैं। इसे मॉर्टर डिटैचमेंट या मॉर्टर टुकड़ी के नाम से जाना जाता है। इस हथियार को युद्धस्थल तक पहुंचाने के लिए पचास हंटर वेट गाड़ी की आवश्यकता होती है। इसकी मारक क्षमता इसके फटने के चारों ओर पचास गज तथा पचहत्तर गज विनाशकारी एवं घातक होता है। इसके बम के टुकड़े तीन सौ गज तक लोगों को घायल कर सकते हैं। ये हथियार आक्रामक एवं प्रतिरक्षात्मक दोनों प्रकार की भूमिका का अदा करता है। इसके नाल का व्यास तीन इंच या छिहत्तर दशमलव दो मीटर है, छिहत्तर दशमलव दो मिलीमीटर है। इसकी नाल में कोई चूड़ी नहीं होती। इसकी मार की दूरी अधिकतम सत्ताईस सौ पचहत्तर गज तथा प्रभावशाली मारक पाँच सौ गज होती है। इस हथियार की लंबाई इक्यावन इंच होती है। इसके कंटेनर की क्षमता छः गोले तक ले जाने की होती है। इसको फायर इसके फायर किसी आड़ में रखकर द्विपाद द्वारा किया जाता है। इसके फायर की तीव्र क्षमता बचाव बारह गोले प्रति मिनट, सामान्य क्षमता से सात से दस गोले प्रति मिनट, धीमी क्षमता में तीन से पाँच गोले प्रति मिनट की होती है। इस हथियार में एक एक गोला डालकर फायर किया जाता है। इससे फायर के समय चमक और धुआं उत्पन्न उठती है। शत्रु को पता ना चले इसलिए किसी आड़ से फायर किया जाता है। तीन इंच मोर्टार का कुल भार एक सौ उनचास पाउंड आठ औंस होता है। इसके प्रत्येक भागों का भार इस प्रकार होता है। नाल का भार उनचास पाउंड, फाइट का भार पचपन पाउंड, द्विपाद का भार इक्यावन पाउंड, बेस प्लेट का भार चौवालीस पाउंड, धुएं के गोले का भार दस पाउंड, उग्र विस्फोटक गोले का भार दस पाउंड, खाली कंटेनर का भार बीस पाउंड, भरे कंटेनर का भार अस्सी पाउंड और निशानों को अफूक अचूक बनाने के लिए फाइट लगी होती है। इसकी मार का क्षेत्र व्यापक होता है। शत्रु इसकी मार की परिधि में आ जाता है, इसलिए फाइट की आवश्यकता नहीं होती। अगला है तीन दशमलव पाँच इंच रॉकेट वजूका।
अगला है तीन दशमलव पाँच इंच रॉकेट लॉन्चर वजूका वाजूका। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान टैंक विरोधी अस्त्र के रूप में अमेरिकी सेनाओं ने बाजूका रॉकेट का लॉन्चर का प्रयोग किया। भारत पाकिस्तान युद्ध में 1955 में पाकिस्तानी टैंकों को नष्ट करने में इस रॉकेट रॉकेट लॉन्चर ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। इस रॉकेट लॉन्चर को भारतीय पैदल सेना बटालियन के प्रत्येक राइफल प्लाटून मुख्यालय में दो सैनिकों के साथ जोड़ दिया जाता है। यह हथियार शत्रु के बंकरों, टैंकों, कवचित वाहनों को नष्ट करने एवं अपनी सेना को कवरिंग फायर देने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसकी नाल मुख का व्यास तीन दशमलव पाँच इंच अथवा अट्ठासी दशमलव नौ मिलीमीटर होती है। इस लॉन्चर से सामान्यतया चार रॉकेट पर मिनट तथा अधिकतम चौ अट्ठारह रॉकेट पर मिनट फायर किए जा सकते हैं। इस हथियार में लचीलापन होने के कारण इसे कंधे से कसकर भी फायर किया जा सकता है। इससे फायर के समय अत्यधिक चमक एवं ध्वनि उत्पन्न होती है, जिससे शत्रु को इसकी उपस्थिति का पता आसानी से चल जाता है। इसमें रॉकेटों को दागने के लिए एक द्विविद्युतीय यंत्र लगा होता है, जिसके द्वारा एक एक रॉकेट विद्युतीय विधि से दागा जाता है। इस हथियार की दो नालें होती हैं। प्रत्येक नाल की लंबाई छिहत्तर दशमलव दो सेंटीमीटर होती है। यह अट्ठाईस सेंटीमीटर तक मोती पर मोटी परत को भेद सकता है। इससे फायर करते समय फायरकर्ता को कोई धक्का नहीं लगता। रॉकेट गिरने के स्थान के चारों तरफ के 18 मीटर के परिधि का क्षेत्र विस्फोटक क्षेत्र के अंतर्गत आता है और लक्ष्यों के आधार पर रॉकेट लॉन्चर की मारक क्षमता अलग अलग होती है। क्षेत्रीय लक्ष्य में 900 गज, स्थिर लक्ष्य में 330 गज, गतिशील लक्ष्य में 150 गज। इस रॉकेट लॉन्चर का निशाना अचूक होता है। रॉकेट लॉन्चर का कुल भार तेरह दशमलव पाँच पाउंड, रॉकेट का कुल भार नौ दशमलव जीरो पाउंड होता है। यह रॉकेट लॉन्चर एक मितव्ययी हथियार होता है। इसके खराब होने की कोई संभावना नहीं होती। अगला है nine M M Sten gun या nine M M carbine machine. ये हल्का एवं अत्यंत प्रभावशाली हथियार होता है। इसे प्रत्येक टुकड़ी का नायक अपने साथ रखता है। इसे नौ एम एम कार्बाइन मशीन भी कहा जाता है। Nine M M carbine machine एक स्वदेश निर्मित हथियार है जो अत्यधिक क्षमता वाला, नज़दीक की लड़ाई में इस्तेमाल किया जाने वाला और फरल प्रयोग में प्रयोग करने में सरल एवं लोकप्रिय हथियार होता है। Nine M M carbine machine Bharat में निर्मित होता है, जबकि लाइट मशीन कार्बाइन ब्रिटेन से आयात किया जाता है। इसका प्रयोग टोह लेने के लिए महान जंगलों टोह लेने के लिए महान जंगलों, नागी नज़दीकी क्षेत्र तथा रात में लड़ाई हेतु प्रयोग किया जाता है। इसका उपयोग section commander, LMG man two गाड़ियों के ड्राइवर, संदेशवाहक तथा अर्दली आदि करते हैं। यह फायर में सरल, कम भार, छोटा आकार एवं कम लागत वाला हथियार होता है। इससे लेट कर, बैठ कर, खड़े होकर, चलते चलते आदि अवस्था में भी आसानी से फायर किया जा सकता है। इस हथियार में फायर करते समय चमक उत्पन्न होती है तथा यह हवा से ठंडा होने वाला अस्त्र है। इसकी नली का व्यास नाइन एम एम होता है। इसकी नाल मुख गति 1250 फीट पर सेकंड होती है तथा इसकी नाल में कोई कटान नहीं होती। फायर की सामान्य क्षमता 90 गोली पर मिनट तथा अधिकतम 550 गोली पर मिनट की होती है।
यह एक स्वचालित एवं अर्ध स्वचालित दोनों प्रकार का हथियार होता है, अर्थात एक एक गोली के साथ भी फायर हो सकता है, लगातार भी हो सकता है। इसकी मैगजीन में उन्यासी कारतूसें आती हैं, लेकिन सुविधा के लिए एक कम ही भरा जाता है, अट्ठारह ही भरी जाती हैं। यह मार्ग की दूरी में अनुसार प्रभावशाली अस्त्र नहीं है। इसकी मारक की गति की दूरी चार सौ सॉरी सौ गज तथा प्रभावकारी मारक दूरी गज तीस गज होती है, यानी बहुत दूरी तक इससे आप मार नहीं कर सकते। इस हथियार का भार छः पाउंड आठ औंस होता है। यह बहुत विश्वसनीय हथियार नहीं होता, यह कभी कभी चलते चलते रुक भी सकता है। यह सामान्य तथा मौके का शस्त्र होता है। ठीक है, नाइन एम एम कार्बाइन में नौ एम एम पिस्टल की कारतूसों का भी प्रयोग किया जा सकता है। अगला है सत्तावन एम एम धक्का रहित गन। भारतीय पैदल सेना बटालियन की संरचना में एक धक्का रहित गन प्लाटून का गठन किया गया है। इस प्लाटून का उद्देश्य शत्रु के तोपों एवं टैंकों पर नियंत्रण करना होता है। प्लाटून में इस प्रकार के चार हथियार होते हैं। इसका प्रयोग पहाड़ी बटालियन द्वारा किया जाता है। इस अस्त्र का भारतीय सेना में गठन उन्नीस सौ बासठ के समय भारत चीन युद्ध के पश्चात किया गया। इसको कंधे, द्विपाद एवं त्रिपाद से भी फायर किया जा सकता है। इसकी लंबाई एक दशमलव पाँच इंच होती है होती है। इसे एंटी टैंक गन भी के रूप में भी जाना जाता है। इसके द्वारा फायर के समय तेज आवाज एवं चमक होती है, इसलिए टैंकों के विरुद्ध दो गनों का प्रयोग एक साथ किया जाता है ताकि लक्ष्य विफल ना हो। इसकी नाल का व्यास सत्तावन मिलीमीटर होता है। इसकी फायर क्षमता एक राउंड पर मिनट की होती है। इसमें फायर क्षमता अधिक होती है लेकिन गति धीमी होती है। इसके द्वारा एक एक राउंड फायर किया जाता है। इसमें शीघ्रता का अभाव होता है। इस हथियार का नाल मुख वेग बारह सौ फीट पर सेकंड होता है। इसकी मार की दूरी इस प्रकार होती है। गतिशील लक्ष्यों पर मारक दूरी छह सौ गज, स्थिर लक्ष्यों पर मारक दूरी एक हजार गज, अधिकतम सीधी मारक दूरी उन्नीस सौ गज, अधिकतम मारक दूरी जो होती है वो अड़तालीस सौ पचास गज होती है। ठीक है, सत्तावन M M anti tank gun का भार चौवालीस पॉइंट त्रिपाद पर क्या भार एक सौ वो त्रिपाद का भार इक्यावन पाउंड तथा गोले का भार पाँच दशमलव पाँच पाउंड होता है। अगला है एक सौ छः एम एम धक्का रहित गन। ये भी भारतीय पैदल सेना का एंटी टैंक गन होती है, जिसे बटालियन की सहायक कंपनी के अधीन धक्का रहित प्लाटून का गठन किया गया है। इसका प्रयोग मैदानी युद्धों में सुरक्षा हेतु टैंकों एवं कवचित गाड़ियों के विरुद्ध किया जाता है। भारतीय सेना में इसका प्रवेश भी भारत चीन युद्ध उन्नीस सौ बासठ के पश्चात हुआ। अधिक भार होने के कारण इसे जीप पर माउंट किया जाता है। इसके गोले का भी वजनदार होने के कारण जीप में केवल छह गोले ही रखे जाते हैं। इस गन के कर्मी दलों में चार व्यक्ति होते हैं जो इस प्रकार होते हैं। कमांडर जो आदेश देता है, लोडर गोला लोड करता है, गनर गन चलाता है, ड्राइवर जीप चलाता है।
ठीक है, यह ड्राइवर फायर करते समय आवाज़ के साथ चमक भी उत्पन्न करता है, जिससे शत्रु के टैंकों को इसके फायर के बाद जानकारी तुरंत प्राप्त हो जाती है। और फायर के समय दो एंटी टैंक गन एक साथ लगाया जाता है, लक्ष्य लक्ष्य अचूक बना रहे। फायर के बाद तो तुरंत पोजीशन बदलना होता है, अन्यथा शत्रु के टैंकों के आक्रमण से बचना कठिन होगा। अर्थात फायर करने के बाद आपको वहां से तुरंत हट जाना है। इसकी लंबाई एक सौ चौंतीस इंच होती है। लंबाई अधिक एवं जीप पर होने के कारण इसे आसानी से छुपाना संभव नहीं है। इसका, इस गन का झुकाव न्यूनतम सत्रह अंश तथा अधिकतम पैंसठ अंश तक के कोण पर सेट किया जा सकता है। इसकी नाल का व्यास एक सौ छः एम एम होती है तथा नाल मुख वेग सोलह सौ पचास फीट पर सेकंड होता है। इसकी मार की दूरी इस प्रकार होती है: अधिकतम सीधी मारक दूरी बाईस सौ गज, स्थिर लक्ष्य पर प्रभावकारी मारक दूरी पंद्रह सौ गज, गतिशील लक्ष्य पर मारक दूरी बारह सौ गज। इस हथियार का भार इस प्रकार होता है: माउंट सहित गन का भार चार सौ तिरासी, चार सौ तिरासी पाउंड, खाली गन का भार दो सौ इक्यावन पाउंड, तीन तीसरा नंबर गोले का भार सैंतीस पाउंड। इस गन में शीघ्रता से कोई खराबी नहीं आती। अगला हथियार जो है वो है रॉकेट। यह बिना चालक का आकाशवाही इंजन होता है। इसमें प्रयुक्त ईंधन को जलाने के लिए ऑक्सीजन हेतु भारी वायु, बाहरी वायुमंडल की कोई आवश्यकता नहीं होती। सर्वप्रथम रॉकेट का निर्माण चीन द्वारा किया गया था। अठारहवीं शताब्दी में इसमें सुधार करके युद्ध में प्रयोग हेतु बनाया गया। भारत में हैदर अली ने अंग्रेजों के विरुद्ध प्रभावशाली ढंग से रॉकेट का प्रयोग किया था और द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी द्वारा V one V two rocket भारी मात्रा में प्रयोग किए गए। और रॉकेट न्यूटन के गति के तीसरे नियम अर्थात क्रिया प्रतिक्रिया वाला जो उसका तीसरा नियम होता है, प्रत्येक क्रिया के विपरीत किंतु समान प्रतिक्रिया होती है, इसी आधार पर यह गति करता है। इस युद्ध में वो सॉरी युद्ध क्षेत्र में आक्रमण एवं प्रतिरक्षा में रॉकेट निम्न कार्य कर सकते हैं: टैंकों को नष्ट करने में, उड़ते हुए विमानों को नष्ट करना, जलपोतों एवं पनडुब्बियों के विरुद्ध इनका प्रयोग किया जा सकता है, दूर तक आक्रमण करने में इनका प्रयोग किया जा सकता है। अंतिम है प्रक्षेपास्त्र। प्रक्षेपास्त्र सब लोग जानते हैं, यह एक सैद्धांतिक शब्द होता है, अर्थात किसी भी आक्रामक हथियार को फेंक कर मारना ही प्रक्षेपास्त्र कहलाता है। ऐसे तंत्र जो हवा में छोड़े जाने के उपरांत प्रक्षेप पथ का अनुगमन करते हैं, प्रक्षेपास्त्र या मिसाइल कहलाते हैं। तो मित्रों, प्रक्षेपास्त्र इसके बारे में, श्रेणियों के बारे में बारे में हमें लगता है हम लोग सेकेंड थर्ड या थर्ड सेमेस्टर में हम लोग पढ़ चुके हैं बहुत कुछ। इसके बारे में हम हथियारों के यहीं से समाप्त करते हैं। ठीक है, पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए।